हेलो दिस इस बिर्जेश कुसबहा और आम देख रहे हैं ब्रेंड फोर टेक्निकल एजुकेशन तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट बेस्टिंग यूर टाइम वेलकम तो ओल इस्टुडेंट्स इस बिर्जेश कुसबहा और आप देख रहे हैं ब्रेंड फोर टेक्निकल एजुकेशन लेक्चर नमबर सिक्स में हम लोगों ने जो कुशन नमबर वन कंप्लीट किया था इस नमबर सेकेंड का फर्स्ट पार्ट हम देखेंगे तो जैसा कि हमें कुशन सेकेंड में बोला गया कि हमें क्या करना है को सेकेंड में कि अब आपको प्रीवेस लेक्चर में बताया था रूट्स जब इक्वल होंगे तो क्या होता है इक्वल रूट्स के लिए इक्वल रूट्स के लिए क्या होता है बी स्क्वाइर माइनस फोर एसी इक्वल टु जीरो आएगा अंसर मीन्स क्या हुआ कि यदि उन्होंने बी स्क्वाइर मैनस फोर एसी इक्वल टु जीरो बोला है तो आप क्या करेंगे इक्वल टु जीरो राइट कर देंगे जो भी कोश्चन है चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं कोश्चन नमर सेकिन के फर्स्ट पार्ट को हमारा कोश्चन यह है टू एक्स स्क्वाइर प्लैस के एक्स ट्री इक्वल टु जीरो या अब फिर से हम केंपेरिंग कर लेंगे बाइक वाड़री फॉर एक्वेशन से जो जनल लिकेशन सब्सक्राइब की एक्वल टू टू एंड वी मिन्स के हैं एंड सी मिन्स है हम क्या कर लेंगे एवी और सी तीनों की वेलों हमने राइट कर ली लेकिन हमें क्या वह ला गया है विकॉस रूट्स बिकॉस रूट्स आर इकॉल यहनी जो हमारे रूट्स हैं वो कैसे हैं इकॉल है और जब रूट्स इकॉल है तो इसलिए क्या होगा so that b square minus 4ac means discriminant जो होगा हमारा equal to 0 मैंने आपको पहले ही clear कर दिया है कि जो हमारा रूट्स है अगर एक्वल होगा तो बी स्क्वाइर माइनस का फॉर इस एक्वल टो जीरो हम लेंगे यह क्यों हो गया इतना अब क्या करेंगे हम यहां बैलो को सटिस्पाई करा देंगे एक्वल टो जीरो ले लेंगे now b means k n square also we will put minus तो minus लगा देंगे जैसे पहले करते थे same करना है कुछ भी new change नहीं है and a means 2 and c means 3 equal to zero कर लिया हमने देखे k square तो हमारा k square रहे गा ही रहेगा 4 to the 8, 8 3 जा 24 now then it will be k square minus का 24 आगे हमारा ठीक है अब क्या होगा इस minus k square k square तो एक्षिस रखेंगे लेकिन जो minus 24 है transpose करेंगे then it will be 24 अब यह k square में है जब इससे square हटेगा तो इस पे का लग जाएगा under root आ जाएगा तो root 24 आ जाता है root 24 आ जाएगा अब हम क्या करेंगे यह हमारा answer होगा वो root 24 clear हो जाता है अगर हम आगे और उसको solve करना चाहते है उसको और solve करना चाहते है तो हम क्या करें 24 का square root निकाल ले कैसे चलिए 24 का यहां पर रफ में कर लेते हैं 24 तू बन जा टू टू जा तू सिग्जा दैन टू थ्री जा दैन थ्री बन जाओ गया और हमने आप से क्या बोला था कि जिनका प्यर बन जाता है वो बो रूट से बाहर आ जाते हैं यानि उनमें रूट नहीं रहता इनका प्यर बन गया यानि यह रूट से बाहर आ जाएगा और इसका प्यर नहीं बना यानि थ्री तू जास्तिक तो यह आ गया तो हम क्या 3 करेंगे या तो 24 रूट करें या और शेक्स राइट करें हैं एक्वल टू प्लस माइनस टू रूट 6 और यह यह कि वैलू यह को हमारे पास यह आ गया प्लस माइनस तूलोट 6 अंब आप सोचांगे प्लस माइनस क्यों लगा या देखिए होता क्या है mathematical process में कि किसी भी चीज़ का अगर हम रूट निकालते हैं तो वो वैल्यू हमेशा और हमेशा plus minus दोनों में ही आती है तो जो ऐसी conditions होती है जो roots वाली conditions होती है उन roots वाली conditions को swap करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है plus minus दोनों conditions में दिखाना पड़ता है तो क्या हो गया हमारी जो के की वैलूज है वह दो आएंगी प्लस और माइनस है चले कोश्ण नमर्स सेकंड देखेंगे कोश्ण नमर्स सेकंड देखेंगे तो जो कोश्ण सेकंड है हमारा के एक्स ब्रेकेट के मैनस टू प्लस सीक्स एक्वाल टू जीरो यह ब्रेकेट यहां ना होकर अंदर है यह लाइक डेस तो हाव यूट सॉल विट क्या करेंगे इस kx का पहले इस x में multiply होगा फिर इसी kx का इस minus 2 से multiplication होगा तो चलिए क्या करेंगे हम तो ये हमारा हो जाएगा kx देखिए 2x यहाँ पर ये 2x है तो इसलिए kx square होगा अब फिर क्या करेंगे इसी kx का multiplication is minus 2 से भी करेंगे so it will be minus 2 के x हो गया अब क्या करेंगे हम इतना हो गया अब ये इसके multiplication दोनों के साथ हो गई अब आगे हम questions को continue करेंगे plus to plus 6 equal to 0 अच्छा एक चीज़ और भी है कि अब हम क्या करेंगे जैसे हमने पहले compare region किया था ABC की values निकाली थी same process यहां पर भी हम यहां पर भी ABC की values लेंगे तो हमारा A की place पे क्या हो जाएगा A equal to K and B means 2K ना कि 2 क्योंकि हम इतना यह मान के चलते ही numerical value है जो variable है वो X ही है तो यह हमारा 2K हो गया and in place of C we will write 6 6 हो जाएगा अब हमें पता है कि हमारे roots कैसे हैं equal है तो यहां पर थोड़ा यह चीछ ज़रूर राइट करेंगे because roots are equal यहनि जो roots है हमारे वो कैसे हैं equal है और जो roots equal है so we will write so that B square minus 4 A C equal to 0 ले लेंगे और in place of B we will write 2K and square also same and 4 and in place of A we will write K and in place of C we will write 6 equal to 0 as it is same then what we will do अब देखेगा इसका हम square करेंगे तो इसमें क्या है 2 के combine में है एक साथ है तो पहले हम 2 का square करेंगे then it will be 2 2 जा 4 हो गया and K square will be K square यह हमारा हो जाएगा 4 K square minus अब यह देखें यह तो हमारे पास एक constant term है के यह इनका और इसका मंटिफिकेशन होगा तो 64 जा 24 आजाएगा वो भी किसका आएगा माइनस का तो माइनस का 24 K equal to हो गया जीरो हमारे पास अब क्या कर लेंगे 4 K square माइनस अब देखें यह माइनस का है जब इस तरह प्राइंस पोज होगा तो यह प्लस का हो जाएगा प्लस का 24 K हो गया अब क्या आजिया देखें यहां भी K है और यहां भी K है इस तरफ क्या है कि K की 1 power है और इस तरफ क्या है K की 2 powers है तो 1 K cancel होगा तो यहां पर 1 power cancel हो जाएगी It means K only left So 4 K equal to 24 Then it will be 24 तो क्या कर सकते हैं देखें अब यह 4 से 24 को direct cancel भी कर सकते हैं या तो आप transpose कर ले या आप direct cancel कर ले बोध हार सेम प्रोसेस 4 बंजा 4 4 सिक्जा 24 आ गया तो क्या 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 जाएगा यह 6 तो इस question के लिए क्या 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 जाएगी 6 आ गई तो यह question number second हमारा complete होता है इसका two parts है देखी question number 3 में हमें क्या जाए रखा है कि is it possible to design a rectangular mango group क्या possible है mango group को design करना जिसकी length क्या है length is twice its breadth यह जो length है वो breadth की क्या है दुगनी है twice है जिस end area के दे रखा 800 meter square if so find its length and breadth हमें क्या निकालना इसकी length और breath निकालनी है तो हमें क्या दे रखा यानि जो breath है उस breath की twice length है तो हम किसको let करेंगे पहले let we the breath पहले हम breath को let करेंगे इक्वल टू एक्स मीटर हमने क्या लाइड कर लिया एनि जो इसकी breath है वो क्या हो जाएगी एक्स मीटर हो जाएगी और ब्रैथ हमारी x मीटर हो जाएगी और उन्होंने अकॉर्डिन क्या बोला है कि जो इसकी length है वो breath के twice है तो so that लगाएंगे और क्या इस लेंद्ध इस लेंद्ध इक्वल टू क्या है twice है twice मिस्टू किसकी twice है इस ब्रैथ की तो breath क्या हमने माना x माना तो इस लेंद्ध क्या हो जाएगी 2x हो जाएगी 2x मीटर लगा दिया अच्छा उन्होंने अकॉर्डिन कोश्टन में क्या दे है कि इसका जो area है area है वो area क्या दे रखा है 800 मीटर स्कूर और area का जो formula होता क्या होता है एल इंटू बी होता है तो एल इंटू बी क्या हो जाएगा 800 and in place of L we will write 2x क्यूक्य लेंद्ध हमारी 2x तो ये इक्वल टू 800 आ गया आप देखेंगा तू ये x x x स्कुर्ण फो tayर हो जाएगा डेन इट विल बी टू x स्कुऻ्ण इक्वल टू 800 केंसलेशन कर लें गे 2 बन जया और four जाए यहीं क्या गया 400 आगया तो X is square equal to 400 यह आ गया अच्छा अब यहां पर क्या होगा है यहांपे क्या होगा है इस तुरब क्या कर लेंगे स्वाहिर ँड़ रूट लग जाएगा seo in this condition x equals to x to under root 400 और देखिए मनने आपको बताया है कि 4所 काtım है उस आता है और 2 0 है तो 2 0 का सिंगल जीरो आजाएगा यह आए इसकी ब्रैथ किया हो गई है ब्रैथ किया हो गई 100 की यह हुजाएगी लेंथ क्या यहां react कर लेते हैं सो देट इस लेंथ इक्वस्ट लेंथ क्या थी टू एक्स थी तो हम निकाले लेंगे टू इंटू एक्स और एक्स की प्लेस पर क्या राइट कर देंगे चलिए इधरी राइट करते हैं एक्स की प्लेस पर क्या राइट करतें इस इन दिस कंडिशन लेंथ फॉर्टी मीटर अधिशन क्या जाएगे हमारे पास फॉर्टी मीटर अब यह थी कोश्ण हमारा कुशन नमधर थाड़ कंप्लीट हो गया देखेंगे कुश्ण नमबर 4 में हमें क्या दे रखा है is the following situation possible क्या ऐसी situation possible है if so determine their present age यहनि कोई दो लोग है उनकी present age को लेकर क्या कोई ऐसी position possible है तो क्या position possible ने चली देखते हैं देखते हैं कि the sum of the ages तो फ्रेंड इस ट्वेंटी एर यह नि कोई दो दोस्त हैं उन दोनों दोस्तों की एज का जो सम है वो ट्वेंटी एर है उसके बाद क्या वहला है फोर एर एगो दा प्रोड़क्ट ओप दियर एज इन इयर वाज फॉर्टी एड यह आज से चार साल पहले दूरों दोस्त की जो एज इंन एज का जो प्रोड़क्ट है वो कितना था तो उन्होंने पूछिए यह उन्होंने क्या क्या होंगी दो दोस्त नहीं कि एक दोस्त फर्स्ट फ्रेंड की एच जो है एक्स ले लेंगे तो दूसरी वाली जो एच आज आजाएगी दूसरे फ्रेंड की जो एज निकल जाएगी 20 में से एक्स को सब्टेट कर देंगे जैसे मैंने प्रिबियस लेक्चर में आपको बताया था जो दो सब्जेक्ट थे उन दोनों प्रेजेंट लेट विदा प्रेजेंट इस ओफ फर्स्ट फ्रेंड क्या ले लेंगे हम एक्स यार लेंगे ठीके ना चलिए तो दैट प्रेजेंट लेंट विदा प्रेसेंट इस ओफ सुअ श क्या हो जाएगी हम को यृक्वर क्या दोलों लेक्ष सुब्लेंड प्रियु क्या और 20 है तो हमने पहले फ्रेंड की एज को X ले लिया प्लस सेकंड कर देंगे एकवल टो ट्वुंटी राइड कर लेंगे तो जो सेकंड फ्रेंड होगा क्या हो जाएगा सेकंड वाले यह है तो से उदर करेंगे तो सेट्टिन इधर बचेगा यहां पर हैं क्या राइट कर लेंगे जो सेकंड फ्रेंड की एज होगी क्या जाएगी ट्वेंटी मैंडस का X year ये आ गया किकने year होगी अच्छा उन्होंने और भी बात बोली कोस्ट में क्या बोला है कि आज से four year ego तो आज से चार साल पहले first friend की age ले लेंगे और आज से चार साल पहले यनि four year ego हम क्या ले लेंगे second friend की age ले लेंगे चलिए four year ego फॉर यह एगो फस्ट फ्रेंड एज फस्ट फ्रेंड एज फस्ट फ्रेंड एज क्या जाएगी एक्स माइनस फॉर क्योंकि पहले दोस्त की एज हमने एक्स ली थी तो एक्स मैंसे यह नहीं पहले के लिए चार साल पहले की निकाल रहे हैं एक्स मानस फॉर राइट करेंगे अब दूसरे फ्रेंड की एज हम निकाल रहे हैं तो क्या होगा इसमें से ही हम फॉर को सप्रेट क 20 माइनस X माइनस 4 और यह क्या हो जाएगा 20 माइनस 4 आजाएगा 16 16 माइनस X तो दूसरे जो फ्रेंड की एज होगी वो 16 माइनस X यह आ जाएगी ठीक है इतने साल आ गई उसकी एज अब उन्होंने क्या कहा है एक बात और कही है क्या कही है कि प्रड़क्ट प्रड़क्ट भी दे रखा यह चार साल पहले दोनों की एज का जो प्रड़क्ट था वह 48 था तो हम क्या राइड कर लेंगे अप प्रड़क्ट कितना था फार्टी एड यह तो अब हम क्या करेंगे पहला फ्रेंड यह है चार साल पहले की एज का यह राइड कर लेंगे सेकेंड फ्रेंड यह है सिस्टीन मैंनस एक्स यह राइड कर लिया और इक्वल्ट्टू में हम क्या ले लेंगे फार्टी एड ले लेंगे और फिर क्या करें कलेंगे निए इनके एकस और सिस्टीन कद पर आऐ घमे एकस और सिस्टीन का मटिक्लिकाशन कट सिस्टीन नliers हो गया फिर क्या करेंगे इस एक्स का मंटिप्लिकेशन सिस्टीन से हुआ एक्स का मंटिप्लिकेशन एक्स से करेंगे तो यह देखे प्लस का है और यह माइनस का तो माइनस एक्स स्क्वाइर हो गया फिर क्या करेंगे इस फॉर का मंटिप्लिकेशन सिस्टीन से करेंगे तो शेक्टिन susten four जा सिस्टि-four और यह मैंनस तो यहां पर मैंनस का सिस्टि-four हो गया अब क्या जाएगा माइनस X और Que a obra का मंठिक्टिकेशन करेंगे तो four और यह भी माम्ठिकेशन गों यह भी क्या मिल जाय यहां कि एस तरीके से माइनस का स्ट elles ऐसे कि मैंनस के एक्स एसकों और यह है अब यह स्ट्टेइट लस्ट उन्ट एन्ट में इसे माइनस के अजह हो जाएगा यह है इड्ड हो गा तो एंसलेंस हो siis एक्वलिट गिए यह स्कुर्ण माइनस का 20 एक्स प्लास वन हंड्रेड ट्वैल्व इक्वेल टू जीरो आ गया अब क्या करेंगे इसके बाद में हम पेंपेरिंग कर आदेंगे इसकी एबी और सी से चलिए एक ही प्लेस पे हमारा क्या हो जाएका वन एन बी की प्लेस पे क्या हो जाएका हमारा स्क्राइट बन हंड्रेड ट्वैल यह हो गया अब फिर से हम क्या कर लेंगे इसक्रिमेंट फाइंड आउट कर लेंगे और डिस्क्रिमेंट फाइंड आउट करेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा बी स्क्वेयर माइनस फोर एस सी अब क्या हो गया हमारा इन प्लेस आउट बी विल राइट 20 स्क्वेयर आगया माइनस फोर एन एप मीनस वन एन सी मीनस वन हंड्रेड ट्वैल अब दिखें माइनस का अगरम स्क्वायर करते हैं तो पॉस्टे बैलू ही मिलेगी टू का स्क्वायर फोर और एक जिरो का डबल दिया यह और बंहंडेल वेका तो स्क्रारइड वर्टे सेसे कर देंगे तो फ़ोर हंड्रेड़ फॉर्टी एड मिल जाएगा मैं आप क्या करेंगे सब्परेट पर देंगे तो यह माइनस का फॉर्टी एट मिल गया अच्छा यह बीस का एक पार एक एक आ दीए स्कार मानस 4AC की बैलु क्या है निगेटिव में आ गई है यह जीरो से भी लैस्दन है दुनिया के सारे वैलू जो लैस्दन होती है निगेटिव में होती वो जीरो से छोटी ही होती है और हमें क्या बोला है equation में page number 89 में B square minus 4AC की value अगर less than 0 आ जाए इसका मतलब वो root नहीं होते है चलिए यहाँ पर क्या write कर देंगे क्या write कर देंगे so that equation has no real roots यह नहीं जो equation है the equation has no real roots यहाँ एक्वेशन क्या है real roots नहीं रखती है so that जब equation real roots नहीं रखती है इसका मतलब क्या होगा उन्होंने क्या वोला situation क्या possible है तो भाईया situation possible नहीं है hence the situation is situation is not possible यहाँ इस situation होगी वो क्या है possible नहीं होगी यह हमारा final answer आता है question number five की बात करेंगे if it's possible to design a rectangular park क्या एक rectangular park डिजाइन करना possible है तो कैसा डिजाइन करवा रहे हैं चली देखते हैं जिसकी perimeter क्या हो 80 meter हो और टो हो पीक हो अա़ mentioned अर्रे मिसलसस्तों कौniestbरшे ऑन पी और अर और यह कि यह पूंचा आई कि एक और रहे करेंगे रहे हें हो का अ अगर एरिया के तो हमें क्या करना है लेंद और से स्टार्ट करेंगे तो पैरिमेटर से स्टार्ट करते हैं तो पैरिमीटर क्या दिया है perimeter of rectangular park perimeter of rectangular park कितना दे रखा है में 80 meter दे रखा है अच्छा perimeter of rectangular का formula क्या होता है 2 bracket L plus V चाहे हम ये बात लिखें बात लिखें बात लिखें इक्वल्टू का इक्वल्टू आगे और ये hd note कर लेंगे अब क्या आजाएगा यहां पर 240 आगे L plus V इक्वल्टू 40 अब आप समझ चुके होगा कि हम क्या करना चाहरे हैं हम इसकी help से एक चीज़ को खाली कर लेंगे या ब्रेथ काली कर लेंगे तो हमने कहा किया हमने यहां से ब्रेथ को खाली कर लिए यानि V की बैलू को इधर रोका और L को अधर लेके चले गए यही इस B को खाली कर लिया उसके बाद में क्या दे रखा एरिया दे रखा हमें से पास बी की बैलू क्या लगा देंगे फर्टी माइनस का एल इक्वल टू फॉर हंडेट यहां क्या ऐसा अच्छा हमने इस B को क्यों खाली किया या तो आप ल को खाली करो तो इससे क्या होगा जो एक्वेशन हमें जो हमा फांड आउस होगी वह या तो आम निकलाए गी तो सेम प्रॉस्स है अब हम क्या करें गे इस एल का मंट्रिकेशन फटी से करेंगे तो यह हमारा आओ जाएगा फटी ऐल अब हम क्या करेंगे इस L square वाली value को हम पहले write करेंगे L square minus का तो minus का हो गया फिर single L वाली value को write करते हैं जैसे हमारी quadratic equation होती है और ये plus में है तो plus में 40 L हो गया ये minus का 400 है तो minus का 400 equal to आगया 0 तो वही हमारी quadratic form बन जाएगी अब क्या करेंगे इस minus का multiplication अंदर करेंगे तो L square minus का 40 L और ये हमारा plus का हो जाएगी क्योंकि minus के अंदर जा मंडिकलाई करेंगे तो equal to 0 आगया अब फिर से क्या कर लेंगे A, B, C की value को खाली कर लेंगे A equal to क्या है 1 है क्योंकि यहाँ पे जब कोई value नहीं होती है तो बन write कर लेते हैं N in place of B we will write minus 40 N in place of C we will write 400 इस तरीके से आगया ये अब क्या कर लेंगे बही पुरानी बात B square minus 4 A, C को हम find out कर लेंगे तो B की place पे क्या write करेंगे minus का 40 ये minus 40 square आगया minus 4 and in place of A, 1 and in place of C we will write 400 इस तरीके से ये आगया तो चलिए अब हम इसको solve करेंगे तो ये क्या मिल जाएगा हमें 4 का square 16 हो जाएगा 1 0 का double 0 यानी 16 hundred यहां भी कर लेंगे 4 4 जा हुआ 16 और 2 0 यहां लगा दिए ये तो हमें equal to 0 मिल गया answer आगया हमारा equal to 0 चलिए अब जब equal to 0 मिल गया इसका मतलब क्या हुआ हमें पहले हमने आपको बता था कि यदी because B square minus 4 A C equal to 0 यहीं equal to 0 आगया इसका मतलब क्या होगा कि the equation has two distinct real roots यह बात हमने आपको बताई थी so that the equation has two distinct real root यानि जो equation है बोग दो अलग अलग distant root रखती है और real भी होते हैं तो इसी लिए क्या होगा जब ऐसा होता है तो situation क्या हो जाएगी possible हो जाएगी so that the situation has possible यानि situation क्या होगी possible होगी जब situation possible हो जाएगी अच्छा उसके आगे उन्होंने क्या पूछा length and breath पूछा है तो हम length and breath भी find out कर लेंगे क्या होगी अंडर रूट बी स्क्वाइर मैनस पूर एस्टी अब वान तूट एगे चलिए यानि जब situation possible है इसका मतलब क्या करेंगे हम रूट को find करेंगे तो रूट को कैसे find कर सकते हैं चलिए यानि रूट को कैसे find करेंगे minus का b तो b की value क्या है minus 40 तो एक minus formula का और 140 इसका minus 40 plus minus आ गया अच्छा b square minus 4ac की place जैसे हमने previous question में इसको भी solve किया था लेकिन यहां पर इसको solve नहीं करेंगे मैंने आपसे बोला था कि हम इसको direct करेंगे तो इसमें क्या कर देंगे d square minus 4ac की place पे हम 0 right कर देंगे क्योंकि इसकी value क्या आ गई 0 फिर 2 and a की place पे क्या right कर देंगे 1 तो यह हमारा आ गया आप क्या करेंगे minus minus हो बाइगा plus यानि यह हमारा हो गया 40 plus minus भी Must यह आगया 0 upon यह हमारा हो गया 2 बन जा 2 यानि 2 आ जायाद़ इард के न यह हमारी value क्या जाेंगी x आ जाएंगी यानि roots आ जाएंगे x means यानि roots आ जाएंगे अब हम क्या करेंगे दिखे 2 बन जा 2, 2 तू जा 4 यह और यह 0 का 0 यह यह भी root हमारे क्या आ गए 20 आ गए और जैसे ही roots निकलते हैं और हमें क्या बोला है कि जो roots होंगे हमारे वो कैसे होंगे equal होंगे दिस्टिंक्ट होंगे यानि एक value प्लस की होगी और एक minus की होगी अच्छा तो क्या कर लेंगे एक हम जो positive value है यानि तो वो क्या हो जाएगी हमारे पास L प्लस V equal to 48 है था हमारे पास तो यहां पर हम क्या करेंगे L की place पे L तो हमें L E right करना है B भी हमें find करना है तो B की हमने value लगा दी क्योंकि L find करना था B की value लगाएंगे और यह 20 उधर जाएगा तो हमारे पास क्या निकल क्या जाएगा 20 means 20 ही आएगा तो length भी हमें 20 मिल जाएगी और breath भी हमारी कितने जाएगी 20